नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने संस्थान TARGET with alok में। हम लोग ये जो TGT PGT की एक नई श्रृंखला, नई क्लास लेकर आए हैं, जैसा आपको पहले भी बताया जा चुका है कि अब आपके पास तीन से चार मंथ वो समय है जो वास्तव में एक अमूल्य समय है, जिसको खो देना आपके जीवन की प्रगति में बाधक होगा, जिसको पा लेना आपके जीवन की प्रगति में सहायक होगा। अब आप खुद आकलन करें और तैयार हो जाएँ। हमने पहले ही बोला था कि जब नया बैच हम लाएँगे तो नई सटीक रणनीति लाएँगे, एग्जाम के पैटर्न को ध्यान में रखकर लाएँगे, कौन-कौन महत्वपूर्ण चिंतक हैं, कौन-कौन महत्वपूर्ण सिद्धांत हैं, किस महत्वपूर्ण अवधारणा को हम लेकर चलें, किस तरीके से तैयारी करें कि हमारे एग्जाम की तैयारी इतने कम समय में बहुत ही सटीक और महत्वपूर्ण तरीके से हो जाए। इसमें अगर हम मेहनत करेंगे आपके लिए तो हम उम्मीद भी करेंगे कि आप भी मेरा सहयोग करें, मेरे साथ मेहनत करें। तो आज इसी कड़ी में, इसी श्रृंखला में एक बहुत बड़े विचारक, जिसने युग को परेशान कर दिया, जिसने युग में परिवर्तन ला दिया, 19वीं शताब्दी का सबसे प्रमुख विचारक, 19वीं शताब्दी का सबसे प्रमुख विचारक, पूंजीवादी का विरोधी, राज्य का विरोध करके समता मूलक समाज की मांग करने वाले, धर्म को एक नशा कहने वाले कि धर्म एक ऐसा नशा है जो क्या करता है, पागलपन को बढ़ावा देता है, गुलामी दास्ता को बढ़ावा देता है। क्यों? क्योंकि अगर धर्म कट्टर रूप में है तो धर्म सहायक नहीं हो सकता, धर्म बाधक हो सकता है। ऐसे प्रमुख विचारक कार्ल मार्क्स की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं? कार्ल मार्क्स की बात करते हैं। कार्ल मार्क्स का कालखंड है 1818 से 1823, 1818 से अठारह सौ तिरासी। कार्ल मार्क्स का कालखंड है 1818 से अठारह तक। ये कार्ल मार्क्स जो 1818 से अठारह तक के कालखंड को बनाए हुए हैं, इसमें इन्होंने एक युग दिया है जिसे साम्यवादी युग कहा गया। सोचिए कि इन्होंने कितने संघर्ष और कितने महत्वपूर्ण विचार लेकर अपने जीवन में परिवर्तन किया होगा। हम पढ़ेंगे क्या? हमने आपको एक बार बताया है, जब हमारी पिछले बैच में हम लोग एडमिशन लिए थे, हम लोग उस बैच को लेकर चले थे, तो मैंने क्या कहा था, आप जब कभी विचारक पढ़ें, या आप इन्हें कहते हैं थिंकर, या इन्हीं को कहा जाता है दार्शनिक। मैंने कहा था कि जब आप लोग विचारक पढ़ें, थिंकर पढ़ें या दार्शनिक पढ़ें, तो खुद को वहां उस युग में जीवित कर दें, उस युग में खुद को समाहित कर दें, स्वयं आप उपस्थित हैं, तब देखिए वो विचारक आपके विचारधारा में जीवन तो होता है कि नहीं। अगर आप चाहते हैं कि किसी भी विचारक की सर्वश्रेष्ठ गुण, किसी भी विचारक के बारे में पूर्ण जानकारी बिना भूले हम लें, तो सबसे पहले क्या करना है, खुद को उस युग में उनकी जगह रख देना है। आज आप मेरी बात मानकर इसी को याद करके खुद को कार्ल मार्क्स की जगह रख देंगे, खुद को कार्ल मार्क्स की जगह रख देंगे, तब सोचेंगे कि कार्ल मार्क्स को कार्ल मार्क्स बनने के लिए किन परिस्थितियों ने मजबूर किया, या इतना बड़ा विचारक बनने में कार्ल मार्क्स के लिए कौन-कौन से बिंदु सहायक रहे। विचारक के बारे में जब पढ़ा जाता है तो सबसे पहले विचारक की, सबसे पहले विचारक की जन्मस्थली, प्रारंभिक देखरेख, शिक्षा, युवावस्था, शिक्षा, युवावस्था। अगर मैं बात करूं कि तब तक आप और हम समझ गए होते हैं कि समाज का उस विचारक पर कैसा असर पड़ता है, समाज का उस विचारक पर कैसा असर पड़ता है, तब उस विचारक को पढ़कर हम उस समाज के व्यक्ति बन जाएं, हम उस समाज के नागरिक बन जाएं और कुछ पल के लिए वो यातनाएं हम झेल लें, तब तो समझ लीजिए कि हमने विचारक को समझ लिया। तब आपको लगेगा कि मैम ने एक बार जो कहा था सही है। बाकी जितने लोगों ने हम लोगों से पढ़ा है, जितने स्टूडेंट फ़ोन करके मुझे थैंक यू कहते हैं, मुझे प्रेम और स्नेह देते हैं, मैं वास्तव में आपके प्रेम और स्नेह की बहुत आभारी हूँ। क्यों? क्योंकि आपने मुझे और मजबूत बना दिया कर्तव्यनिष्ठ की ओर। फिर मेरा दायित्व और बढ़ गया कि अरे मुझे बहुत कुछ बताना है आपको, बहुत आगे ले चलना है आपको। फिर से कार्ल मार्क्स को नए तरीके से पढ़िएगा, आप पुरानी वीडियोस देखेंगे तो आपको और परिवर्तन दिखेगा। फैक्ट वही है, सब कुछ वही है, इसमें कुछ क्वेश्चंस जो नए तरीके से घूम रहे हैं उनके बारे में मैंने बताया है। इसलिए आप क्या करेंगे, अब आप इसे ध्यान से समझेंगे, अब आप इसे ध्यान से समझेंगे। चलिए, मैंने कहा ऐसा कार्ल मार्क्स जो 1818 से अठारह के कालखंड को बनाए हुए रख है, 19वीं शताब्दी का, 19वीं शताब्दी का सबसे महत्वपूर्ण विचारक है। उन्नीसवीं शताब्दी का सबसे महत्वपूर्ण विचारक है। कैसा विचारक है? जो अपने समाज को देखता है, जो अपने समाज की विसंगतियों को देखता है, तो कहता है राज्य होना ही नहीं चाहिए, राज्य जैसी अवधारणा आनी ही नहीं चाहिए, अर्थात राज्य जैसी अवधारणा का विरोधी। पॉइंट वाइज ही चल रहे हैं ताकि तर्क के साथ आप विचारक समझें, इनके दर्शन को समझें तो एक एक पॉइंट को ध्यान में रख के समझें। कह क्या रहा है? राज्य जैसी अवधारणा होनी ही नहीं चाहिए। क्यों? क्योंकि राज्य बनाया ही जाता है पूंजीपतियों द्वारा, या राज्य का निर्माण ही होता है पूंजीपतियों को बढ़ावा देने के लिए और मध्यम वर्ग या सर्वहारा वर्ग के शोषण के लिए। तो पूंजीपतियों का विरोधी, पूंजीपतियों का विरोधी, धर्म से घृणा किस लिए हुई, ऐसा क्या कारण आया, किन परिस्थिति के कारण इन्होंने धर्म को अफीम के समान कहा, धर्म को अफीम के समान कहा। समता मूलक समाज की मांग करने वाला एक विचारक है कार्ल मार्क्स। तुम्हारे पास खोने के लिए कुछ नहीं है। क्यों? क्योंकि तुम सर्वहारा वर्ग हो, तुम सब हार गए हो, तुम सब हार गए हो, तुम्हारे पास खोने के लिए कुछ नहीं है, पाने के लिए पूरा संसार पड़ा है, खोने के लिए ये गुलामी की बेड़िया पड़ी है। इसलिए तोड़ दो गुलामी की बेड़िया, भूल जाओ सबको, लड़ लो। और अगर ऐसी लड़ाई, ऐसी क्रांति करते समय हिंसा भी करना पड़े तो बिल्कुल सही है, उस रास्ते को अपनाओ और क्या करो, सर्वहारा वर्ग की क्रांति ले आओ। सारे विश्व में एक समान आपकी स्थिति होती है, आपकी स्थिति अलग नहीं है। ऐसा विचारक जिसने पूरे विश्व में क्रांति ला दी, सर्वहारा का अधिनायकवादी हो गया, सर्वहारा का तानाशाही सिद्धांत लाने लगा, ऐसा विचारक है कार्ल मार्क्स। ऐसे कार्ल मार्क्स का जन्म। अब क्या करें, मैंने कहा ना, जब किसी विचारक को पढ़ना है तो सबसे पहले क्या करेंगे, जब कभी किसी विचारक को पढ़ना होता है तो सबसे पहले विचारक के जन्म स्थली, विचारक के बाल्यावस्था, विचारक के समाज को, विचारक के समाज का उस युवा अवस्था पे प्रभाव, यही कहा मैंने। चलिए फिर से आ जाइए। कार्ल मार्क्स का जन्म कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ? प्रसिया। प्रसिया द्वीप है, एक विशाल क्षेत्र है, प्रशिया महाद्वीप है, एक विशाल क्षेत्र है, वहाँ पर राइन प्रांत है, एक बहुत बड़ा प्रांत जिला है राइन, वहाँ एक नगर है ट्रियर, एक नगर है ट्रियर। क्या कहा मैंने? कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ? प्रसिया महाद्वीप है, बहुत बड़ा क्षेत्र है। यहाँ एक प्रांत है राइन प्रांत, जिसमें एक नगर है ट्रियर नगर, वहाँ पर ऐसे कार्ल मार्क्स का जन्म 5 मई 1818 को एक यहूदी परिवार में हुआ। और सबसे पहले कहूं कि कार्ल मार्क्स के जीवन का सबसे बड़ा उलझन, सबसे बड़ी विडंबना ही यहूदी परिवार में जन्म लेना हो गया, यहूदी परिवार में जन्म लेना हो गया। कहा जाता है ऐसा कार्ल मार्क्स, हम वास्तव में नाम लेते हैं कार्ल मार्क्स, <coughs> नाम लेते हैं कार्ल मार्क्स, लेकिन इनका पूरा नाम कार्ल हेनरिच मार्क्स है, लेकिन ये फेमस ही हुए मार्क्स से। मार्क्स विचारधारा, मार्क्स सिद्धांत, मार्क्स का साम्यवादी युग, मार्क्स का साम्यवादी सिद्धांत, ये इसी से क्या हुए, फेमस हुए। तो इनका जन्म कहाँ हुआ? मैंने बताया ट्रियर नामक नगर में 5 मई 1818 को यहूदी परिवार में। आपको याद होगा ये कार्ल मार्क्स क्या कहलाते थे? वैज्ञानिक समाजवाद के प्रणेता कहलाते थे, वैज्ञानिक समाजवाद के प्रणेता कहलाते थे। वैज्ञानिक समाजवाद अर्थात इन्होंने क्या किया? इन्होंने अतीत की घटनाओं को क्रमवार दिखाया कि तुमको याद होगा जब तुम आदिम युग में थे, जब तुम आदिम युग में थे तब क्या होता था? जब आदिम युग में थे तो संरचना और संरचना को जन्म लेने वाली जो वस्तुएँ थी, उत्पादन के क्षेत्र थे, उत्पादन के साधन थे, ये किसी के पास इकट्ठे नहीं थे, वो प्रकृति में घूमते थे। हम आप एक आदिम समाज में होने के कारण आदिम मानव जैसे क्या करते थे, एक जगह से दूसरे जगह पलायन करते थे, अपना जीवन यापन करते थे। समाज कैसा था?
समता मूलक था। क्यों? <clears throat> सारा समाज प्रकृति पर निर्भर था, कोई वर्ग नहीं था, वर्ग विहीन समाज था। यही कारण है कि जब जब हम कार्ल मार्क्स को पढ़ते हैं तब तब हम एक शब्द देखते हैं, वर्ग विहीन। क्यों? क्योंकि वो बताते हैं वैज्ञानिक समाजवाद का मतलब ही होता है अतीत से किसी चीज को लेते हैं और वर्तमान तक उसको टैली करते हैं, विश्लेषित करते हैं और निष्कर्ष दे देते हैं। हुआ क्या? आदिम समाज है ना प्राकृतिक, प्रत्येक मानव दूसरे मानव जैसा ही है, कोई वर्ग नहीं है, ना किसी के पास संपत्ति है तो वो अमीर है, और ना बिना कोई ऐसा है जो संपत्ति विहीन है तो वो गरीब है। तो क्या किया जाए? सब समता मूलक समाज है, प्रकृति की समानता है, बस एक चीज है, आपके पास शक्ति है, आपके पास क्षमता है, आपकी योग्यता है, आपको भूख लगी आप लेकर खाओ। साम्यवाद यही तो कहता है, आपकी आवश्यकता है, अपनी आवश्यकता की पूर्ति के लिए जितनी आपकी क्षमता है वो कार्य करो और उसको ले लो। तो कुल मिला के अगर जब जब कार्ल मार्क्स को पढ़िए तो आदिम समाज में चले जाइए, कार्ल मार्क्स के साम्यवाद को समझना है तो वैज्ञानिक समाजवाद के प्रणेता को ये याद रखिए कि वो अतीत के क्रम से लेकर अब तक घटनाक्रम को लेकर चल रहा है। ठीक है, वैज्ञानिक समाजवाद के प्रणेता थे तो बात क्या किया जाए भैया, ऐसे कार्ल मार्क्स प्रसिया महाद्वीप में राइन प्रांत में ट्रियर नामक क्षेत्र में 5 मई 1818 को यहूदी परिवार में जन्म लेते हैं। इनका पूरा नाम कार्ल हेनरिच मार्क्स था, लेकिन इनकी विडंबना मैंने बताया यहूदी परिवार, अब उसको कहानी सुनिए। अब पहले इनके बचपन की कहानी सुनिए। कार्ल मार्क्स ऐसे ही नहीं किसी गरीब परिवार में जन्म ले लिए, इनके पिता पेशेवर वकील है, इनके पिता वकील है, इनकी माता छोटी मोटी शिक्षा दे रही एक डच महिला है। लेकिन ये जिस क्षेत्र में रहते हैं उस क्षेत्र के बारे में समझिए। वो क्षेत्र क्या है? ट्रियर कहाँ है? राइन प्रांत। पूरा राइन प्रांत यानी इतना बड़ा स्टेट है जिसमें एक ट्रियर क्षेत्र है, इतना बड़ा स्टेट है जिसमें ट्रियर एक क्षेत्र है। ये पूरा ईसाई धर्म को मानता है। ट्रियर में अपवाद स्वरूप, अपवाद स्वरूप कार्ल मार्क्स और उनके माता पिता है। ये किसके वंशज हैं? ये रेवाइज के वंशज हैं, ये रेवाइज वंशज हैं और उसी वंशज की प्रणाली को चल लेकर चल रहे हैं, इसलिए यहूदी धर्म का पालन कर रहे हैं।
आप बार बार कहेंगे, मैम, आजकल धर्म के लिए लेकर स्ट्रगल हो रहा है और आप धर्म पर ही ज़ोर दे रही हैं। सोचिए, एक बच्चा जन्म ले रहा है, उसको धर्म के बारे में जानकारी नहीं है। ठीक? तो है क्या? मैंने क्या कहा? यहूदी धर्म। यहाँ पूरे जगह ईसाई धर्म, अकेले इनका परिवार किसको मान रहा है? यहूदी धर्म। आप बताइए, जिस जगह ईसाई धर्म फल फूल रहा है, वो युग कैसा युग था? अठारह आठ सौ अठारह, उन्नीसवीं शताब्दी पुनर्जागरण चल रहा है, पीछे सब अपनी अपनी गरिमा को गा रहे हैं। वेदों की ओर लौटो, चलो फिर से धर्म का पुनर्जागरण करो, अपनी संस्कृत का पुनर्जागरण करो। वहाँ आप ईसाई धर्म के विरोध में एक नए धर्म, एक ऐसे धर्म को लेकर चल रहे हैं जिन्हें ये नहीं मानते। तो उसका परिणाम क्या होता था ये भी समझिए। परिणाम ये होता था कि इनके परिवार के साथ उस समाज में, चाहे इतना बड़ा राइन प्रांत, चाहे ट्रियर क्षेत्र कह लीजिए, उस समाज में इन लोगों के साथ पूर्वाग्रह से ग्रसित लोग भेदभाव करते थे, असमानता करते थे। इनके साथ समान भेदभाव हुआ ही नहीं। ये बड़े दुखी हुए। और हुआ क्या, इनके माँ बाप जो यहूदी शिक्षा दे रहे हैं उसका इन लोगों के बारे में लोगों में गलत प्रचार था। इस समय एक छह वर्ष का बच्चा, सोचिएगा मैंने क्या कहा था, कार्ल मार्क्स या किसी विचारक को पढ़ना है तो पहले उसके बाल्य अवस्था को पढ़ेंगे, किसी विचारक को पढ़ना है हम खुद वहां बैठ जाएंगे, खुद अपने को वहां स्थापित कर देंगे, तब पढ़ेंगे। अब ध्यान से समझिए, भेदभाव हो रहा है। अब हो क्या रहा है, इन्हीं भेदभाव और पूर्वाग्रह से परेशान होकर कार्ल मार्क्स के परिवार ने यहूदी धर्म का त्याग किया। यहूदी धर्म का त्याग किया और इन्होंने क्या किया, ईसाई धर्म को स्वीकार किया। ईसाई धर्म को स्वीकार किया। बहुत बड़ी चीज है, बहुत बड़ी है कि आप अपने बाल्यावस्था में समाज में अपमानित हो रहे थे, भेदभाव हो रहा था, इस कारण आपको धर्म छोड़ना पड़ा। इस कारण आपको अपने संस्कृत, अपने धर्म जिसको आप धारण, धर्म धारण करना, स्वेच्छा से धारण करना। भाई संविधान का अगर हम मौलिक अधिकार की बात करें, भारतीय संविधान के भाग तीन की बात करें, अनुच्छेद 25 भी कहता है, अनुच्छेद 25 भी कहता है प्रत्येक व्यक्ति को अपने धर्म को अबाध रूप से मानने, आचरण करने तथा उसको घोषित करने, प्रचार करने की स्वतंत्रता है। अब सोचिए, समता मूलक समाज नहीं है, ऐसे धर्म पर प्रहार है और इस कारण ईसाई धर्म को अपनाया गया, यहूदी धर्म का त्याग किया गया। इसलिए 1824 में कार्ल मार्क्स के परिवार ने ईसाई धर्म को अपना लिया। ये कार्ल मार्क्स के जीवन का आरंभिक चरण था। ये कार्ल मार्क्स के जीवन का आरंभिक चरण था, इसलिए कार्ल मार्क्स अभी धर्म को नहीं समझ रहा है। इसलिए कार्ल मार्क्स अभी धर्म पर ज़्यादा प्रहार नहीं कर रहा है। बात समझ में आई? कार्ल मार्क्स धर्म पर ज़्यादा प्रहार नहीं कर रहा है क्योंकि छह वर्ष का बालक धर्म के बारे में क्या जानता? धर्म तो जान ही नहीं रहा है माता पिता के साथ है तो उसको इसका कोई मतलब नहीं पता। लेकिन यही बालक आगे चलकर क्या होता है? <coughs> जब धीरे धीरे कार्ल मार्क्स बड़ा हुआ, जब वो थोड़ा सा बड़ा होता है, चीज़ों को समझने लगता है तो वो धर्म से घृणा करता है। उसको समझ में नहीं आता कि वास्तव में धर्म किस लिए बनाया गया है। अब खुद सोचिएगा, कार्ल मार्क्स को विरोधी विचारक कहते हैं। क्यों ना बने कोई व्यक्ति विरोधी विचारक? क्यों ना बने कोई बच्चा विरोधी विचारक जब उसने समाज की ऐसी घृणित चीज़ें देख ली तो उसको ज़ाहिर सी बात है कि अपने फैक्ट से, वो अपने समाज से, अपनी चीज़ों से नफरत होगी, उसको धर्म से घृणा है। यही कारण है कि धर्म से घृणा है और एक सवाल हमसे आयोग पूछ लेता है। अब आपको समझ में आया होगा कि मैं इतनी देर से जो हम लोगों को कहानी बाच रही थी, अब उसमें राधे राधे करने का समय आ गया, वो कौन सा समय है? जब आपसे आयोग कहता है, ऐसा कौन सा विचारक है जो धर्म को अफीम के समान संज्ञा देता है? कहता है, धर्म कुछ नहीं है, धर्म क्या है? अफीम के समान नशा है। धर्म क्या है? अफीम के समान नशा है, जिसके नशे में लोग, जिसके नशे में लोग मानसिक गुलाम बन जाते हैं। जिसके नशे में लोग मानसिक गुलाम बन जाते चलिए भैया, मतलब क्या है? कह रहा नशाखोर व्यक्ति एक ही बात पे टिका रहता है, उसके तर्क वितर्क की क्षमता समाप्त हो जाती है। उसके तर्क वितर्क के विचारों की क्षमता समाप्त हो जाती है। चलिए भैया, सच भी है। तो कहता है कि मेरे हिसाब से धर्म कुछ नहीं है, मैं धर्म को कुछ नहीं मानता। मेरे हिसाब से धर्म कुछ नहीं है, मैं धर्म को कुछ नहीं मानता। ये अफीम के गोली के समान है जो मानसिक रूप से लोगों को गुलाम बना देता है। ये पूरा समूह समाज उसका गुलाम बनता चला जाता है, तर्क वितर्क समाप्त हो जाती है। और धर्म क्या करता है, इनका एक कथन और है और ये कथन खूब पूछा जाता है। धर्म ऐसा नशा है, धर्म ऐसा नशा है जिसके नशे में, या धर्म ऐसी अफीम की गोली के समान है। वक्तव्य जरूर सुनिएगा, याद रखिएगा, क्योंकि पूछा खूब जाता है। धर्म एक ऐसे अफीम के गोली के समान है जिसके नशे में अमीर व्यक्ति गरीबों का शोषण करता है, गरीबों का शोषण करता है। क्या कह रहा है? मैं धर्म को नहीं मानता। ऐसा धर्म जो मानसिक गुलाम बनाता है, ऐसा धर्म हो ही नहीं सकता जो आपके जीवन को उन्नति की ओर ना ले जाकर पतन की ओर ले जाए। जो धर्म आपके जीवन में सहायक ना हो, प्रगति ना हो, वो धर्म अफीम के नशे के समान है जिसके नशे में हमेशा लोगों का शोषण होता है, लोग समाप्त होते जाते हैं। ये कौन कह रहा है? ये कह रहे हैं कार्ल मार्क्स। बिल्कुल इन्हें बैठा लीजिएगा, ये सवाल जरूर आयोग पूछता है। मैंने आपको बताया कार्ल मार्क्स के बारे में, मैंने आपको बताया कार्ल मार्क्स के बारे में, मैंने कहा कार्ल मार्क्स कौन है, कार्ल मार्क्स कौन है, तो आपने कहा वैज्ञानिक समाजवाद, वैज्ञानिक समाजवाद और साम्यवाद के जनक है। वैज्ञानिक समाजवाद और कार साम्यवाद के जनक है। वही कार्ल मार्क्स हैं जो कहता है, कहते हैं धर्म समाज को दूषित कर देता है अगर वो कट्टर हो, प्रगतिशील नहीं होता, पतन का कारण होता है। अब ध्यान से समझिएगा, सामाजिक वा सामाजिक या समाजवाद आरंभ से था। अब एक बहुत बड़ी विचार या वक्तव्य या आयोग का क्वेश्चन सॉल्व करने का तरीका। समाजवाद आरंभ से था, इन्होंने कुछ नया किया क्या? कुछ नहीं किया। समाजवाद चल रहा था, इन्होंने समाजवाद से कहा रुको मैं तुम्हारी व्याख्या कर दूं। अब तक लोगों ने कहा समाजवाद ऐसा है, कार्ल मार्क्स कहते मैं ये नहीं कहूंगा, मैं कहूंगा समाजवाद को वहां से उठाओ जहां से जीरो से ये चला था और अपने वर्तमान युग तक लाओ। तो जब ऐसा लाओगे तो तुम इसमें तर्क वितर्क करोगे। आपको लगेगा अब ये इसमें कौन सा क्वेश्चन आने वाला है, अब समझिएगा। तर्क वितर्क करोगे, अपनी विचारधारा लाओगे, इसका विश्लेषण करोगे, नए समाज के साथ, नए युग के साथ इसकी तुलना करोगे, तो यही समाजवाद तो वैज्ञानिक समाजवाद हो गया। मैंने कुछ नया नहीं किया, मैंने कुछ नया नहीं किया। ये इनके विचारधारा उल्टे चल रहे थे, मैंने इन्हें सीधा कर दिया था। कथन कुछ और है, लेकिन हम सिर्फ आपको समझा रहे हैं। इनके विचारधारा उल्टे चल रहे थे कि इसके हीगल पे टिप्पणी किया था, मैंने उन्हें केवल सीधा कर दिया। साम्यवाद कुछ नहीं है, मैंने पूंजीवाद के प्रतिक्रिया में इसको ला दिया। तो जब पूंजीवाद का प्रतिक्रिया आया तो समाजवाद आया, यानी पूंजीवाद के विरोध में मैंने भी पूंजीवाद का विरोध किया और साम्यवाद ला दिया। तो कहते हैं मैंने कोई नया काम नहीं किया। जिस प्रकार महात्मा गांधी कहते हैं कि गांधीवाद जैसी कोई विचारधारा नहीं है, वैसे ही कार्ल मार्क्स कहता मैंने कोई नया काम नहीं किया भैया, जो जो विचारधाराएं चल रही थी और सही भी है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है इसलिए तैयार रहिएगा, बिल्कुल इजी बन जाएगा अगर अपने को वहां स्थापित कर देंगे। जिस दिन आप विचारक के जीवन को जीने लगेंगे उस दिन विचारक सबसे इजी हो जाएगा। जब लोग कहते हैं विचारक नहीं समझ में आता है तो बार बार हम कहते हैं कि विचारक की जगह बैठ जाओ। प्लेटो का युग हो तो प्लेटो बन जाओ, अरस्तु का युग हो तो अरस्तु, मैकियावेली, कार्ल मार्क्स पढ़ रहे हो तो कार्ल मार्क्स बन जाओ। सिंपल सा है। कार्ल मार्क्स बनोगे तो धर्म से घृणा करो, उस समय करो ना, क्यों? क्योंकि तुम विचारक बन रहे हो, ठीक। तो अब क्या है, कहता है भैया मैंने कोई नया काम किया हो तो बताओ। और सही में किसी नए काम को मैंने नहीं किया, मैंने जो भी तत्व उठाए आपके बीच से उठाए, आपके बीच से उठाए और उठाकर उस पर मैंने क्या किया, वैज्ञानिक विश्लेषण किया, इसलिए मैं नया हो गया, कोई नया कार्य मैंने नहीं किया। कहता क्या है, ये तो आरंभ से था, मैंने कुछ नहीं किया, सिर्फ इसमें परिवर्तन किया। इसलिए कार्ल मार्क्स का कथन है कि जिस प्रकार गांधी जी ने कहा था गांधीवाद जैसी कोई विचारधारा नहीं है, उस प्रकार कार्ल मार्क्स भी कहता है। क्या कहता है? मार्क्सवाद जैसी कोई विचारधारा नहीं, मार्क्सवाद जैसी कोई विचारधारा नहीं है।
ये भी पूछा जाता है। ये सारे क्वेश्चन आपसे आयोग पूछता है। <coughs> अब याद रखिएगा, ये सारे क्वेश्चन आप याद रखेंगे। मार्क्सवाद जैसी कोई विचारधारा नहीं है। अब देखिए, अब यहाँ से हम पैटर्न चेंज करेंगे। ये क्या था? बाल्यावस्था हमने देखा जहाँ धर्म से घृणा है और धर्म का विरोध कर रहा है। कार्ल मार्क्स ने अपने यही, अपने राइन प्रांत का जो है, यहीं पर कार्ल मार्क्स क्या करता है? 1830 से 1835 तक। 1830 से 1835 तक। ट्रियर में ही, ट्रियर में ही प्रारंभिक शिक्षा पूरी करता है। ट्रियर में ही प्रारंभिक शिक्षा पूरी करता है। 1830 से 1835 तक ट्रियर में ही आरंभिक शिक्षा पूरी करता है, चूँकि ये धर्म से घृणा करता था, राज्य का विरोध करता था, शुरू से इसके मन में नकारात्मक था, इसलिए इसका स्कूल जो था, ट्रियर में जो कार्ल मार्क्स का स्कूल था, वह हमेशा पुलिस प्रशासन की निगरानी में रहता था, हमेशा पुलिस प्रशासन की निगरानी में रहता था, क्योंकि अक्सर कहा जाता है कार्ल मार्क्स के विचार ऐसे थे कि जब ये विचार देता था तो सामने वाला उत्तेजित हो जाता था इसकी बात मानने के लिए। इसके विचारों में बड़ी ज्वलंतशीलता सी थी, ज्वलंतशीलता थी मतलब तुरंत त्वरित वो प्रतिक्रिया दिख जाती थी। तो होता क्या था, पुलिस प्रशासन निगरानी कर रही, भैया ये यहाँ पर हैं महोदय और धर्म और राज्य का विरोध करने वाले महोदय हैं, इसलिए पुलिस प्रशासन के निगरानी में चलता था। कार्ल मार्क्स ने फिर भी अपना कार्य नहीं छोड़ा, कार्ल मार्क्स अपने कार्य कर रहे थे। कार्ल मार्क्स जब आरंभिक शिक्षा पूरी कर रहे थे तब इन्होंने उस समय ट्रियर में ईसा, ईसाई धर्म ना कहिए, उन्होंने राज्य के नीतियों का विरोध, धर्म पर प्रहार, जैसे अपने कार्य आरंभ रखे, खूब लेख संपादित करवाते थे, इसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते थे, इसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते थे, पुलिस प्रशासन निगरानी करे, लेकिन कार्ल मार्क्स तो कार्ल मार्क्स हैं, कार्ल मार्क्स इसमें लगे रहते थे। जमकर दोनों सिद्धांतों पर प्रहार किया, जमकर दोनों सिद्धांतों पर प्रहार किया, खूब लेख लिखे, खूब लेख लिखे। चलिए भैया, अब कार्ल मार्क्स की शिक्षा किसी तरीके से यहाँ पूरी हुई, कार्ल मार्क्स की शिक्षा यहाँ पूरी हुई। अब कार्ल मार्क्स को उच्च शिक्षा चाहिए, ये उपाधि हैं उच्च शिक्षा की। अब शिक्षित परिवार से है तो उच्च शिक्षा लेनी चाहिए। अब हम लोग क्या करें, ट्रियर छोड़ दीजिए। क्यों छोड़ दीजिए? क्योंकि यहाँ तो प्रारंभिक शिक्षा थी, छोटे मोटे विद्यालय थे। अब कहाँ चलिए, अब चलिए कार्ल मार्क्स के साथ चला जाए बॉन विश्वविद्यालय। कार्ल मार्क्स के साथ कहाँ चलेंगे? बॉन विश्वविद्यालय। 1835 में कार्ल मार्क्स ने ट्रियर छोड़ दिया और ये कहाँ चले आए? ये बॉन विश्वविद्यालय में आ गए। किसके लिए? बॉन विश्वविद्यालय आ गए। यहाँ इन्होंने लॉ, जिसे आप कहते हैं विधि, की शिक्षा के लिए प्रवेश लिया। किस लिए आए थे? विधि की शिक्षा के लिए। क्यों? क्योंकि पिता खुद वकील थे और इन्हें भी वकालत करना था। पिता चाहते थे कि कार्ल मार्क्स एक फेमस वकील बने, इसलिए आ गए। लेकिन इनका मन लॉ की शिक्षा में नहीं लगा, जो गुणा गणित करने वाले विचारक हैं। गुणा गणित इन द सेंस मतलब आप भले ही कह दीजिए कि एक विचारक हैं, ये छोड़ के आगे बढ़े, ये जब समाज की गतिविधियों के तौर तरीके आपके मस्तिष्क पर प्रहार करते हैं, मस्तिष्क पर प्रहार करते हैं, तभी प्लेटो, अरस्तु, कार्ल मार्क्स जैसे विचारक जन्म लेते हैं। ये जैसे होता ना कि समाज ने आपको बहुत कुछ दिया, अब आपका नैतिक दायित्व तो है समाज को देना, तो आप क्या करते हो, तब आप अपने विचारों को बांटना शुरू करते हो, फिर आप सुकरात बन जाते हो। ठीक है भैया, विषपान करा देना, विषपान करा देना, मार देना, लेकिन मैं रुकूंगा नहीं। क्यों? क्योंकि मैं अपने विचारों से अपने समाज को बदलूंगा। और वही इनके साथ हुआ। क्यों? कि आगे चलकर इनकी रुचि विधि में नहीं रही, अब इन्हें समाज दिख रहा था, इसलिए इनकी विद, इनकी रुचि दर्शन, इतिहास, जैसे विषयों में हो गई। दर्शन इतिहास जैसे विषयों में हो गई। और ये कार्ल मार्क्स के जीवन की विडंबना थी कि बॉन विश्वविद्यालय में ये विषय नहीं थे और कार्ल मार्क्स इन पर चिंतन करने लगे। वो रोमन और ग्रीक भाषा पसंद करते थे, रोमन ग्रीक भाषा पसंद करते थे, दर्शन इतिहास चाहते थे। इसलिए क्या करते हैं, बॉन विश्वविद्यालय से एक वर्ष बाद ही, जब मैं कहूं एक वर्ष बाद तो आप समझ गए होंगे, एक वर्ष बाद ही यानी 1836 में, क्योंकि 35 में बॉन में आए थे, 1836 में बॉन विश्वविद्यालय छोड़कर चले गए। गए कहाँ? बर्लिन विश्वविद्यालय। बर्लिन विश्वविद्यालय गए। क्यों? क्योंकि इतिहास चाहिए, दर्शन चाहिए, रोमन चाहिए, ग्रीक चाहिए, इसलिए बर्लिन विश्वविद्यालय गए। चलिए भैया, वहां क्या करना है? इतिहास दर्शन विषय में उच्च शिक्षा ग्रहण करनी है। इतिहास और दर्शन विषय में उच्च शिक्षा ग्रहण करनी है। इसका परिणाम बड़ा सुखद रहा। इसका परिणाम ये सुखद रहा कार्ल मार्क्स के लिए कि यहाँ पर 1843 में इन्होंने दर्शन से उपाधि ले ली। 1843 में कार्ल मार्क्स ने दर्शन से उपाधि ले ली। सोचिए, 1835 बॉन गए लॉ की शिक्षा ग्रहण करने, लॉ की शिक्षा में मन नहीं लगा, अब कहाँ चले गए? बर्लिन, इतिहास दर्शन पढ़ने और दर्शन की शिक्षा में उपाधि ले ली। बर्लिन एक ऐसा वातावरण है, एक ऐसा विश्वविद्यालय, पूरा बर्लिन, अब ध्यान से समझिएगा, एक ऐसा विश्वविद्यालय, या मैं कह दूं एक ऐसा स्थान पूरा बर्लिन, जहाँ एक विचारक ने अपने जीवन को जिया था और उस विचारक को लोग जीते थे। ध्यान से समझिएगा, एक विचारक ने अपना जीवन जिया था और उस विचारक को सारे लोग जी रहे थे। तो बर्लिन विश्वविद्यालय जहाँ पर कार्ल मार्क्स के विचार जीवित हुए, कार्ल मार्क्स विचारक बन गया। एक ऐसा विश्वविद्यालय जहाँ पर एक ऐसा विचारक जन्म लेता है जिसने विचार दिया था, अपना जीवन जिया था और लोग उसमें जीते थे। कार्ल मार्क्स भी उस विचारक में रम गए और कार्ल मार्क्स के विचार वहीं से जीवित हो गए और वही एक ऐसा विश्वविद्यालय है जहाँ से कार्ल मार्क्स विचारक बने। कौन था ये विचारक? कौन था जो बर्लिन विश्वविद्यालय में पूरे बर्लिन पे अपना राज्य करता था? एक प्रसिद्ध विचारक, भौतिक द्वंद्ववाद का जनक, हीगल। पूरा बर्लिन इनके विचारों से जीवित था, वो जीवंत थे, लोगों के विचारों में हीगल ज़िंदा थे और बर्लिन में हीगल के ही विचार पढ़ाए जाते थे, हीगल के ही दर्शन पढ़ाए जाते थे। संपूर्ण बर्लिन इनको पढ़ता था और उनके विचारों से प्रभावित था। सब कुछ राज्य है, राज्य के लिए कर गुजरो, ठीक, ईश्वर का बैठा है राज्य, मतलब हीगल के द्वंद्वात्मक भौतिकवाद सब कुछ ऐसा था विचार से ओतप्रोत पूरा बर्लिन लगता था हीगल ज़िंदा है। अब देखिए यहाँ क्या हुआ, हुआ क्या कि कार्ल मार्क्स यहाँ विचारक कैसे बना, इस कहानी को समझिएगा। कार्ल मार्क्स देखता है कि मैं इतने समय तक पढ़ाई किया, शिक्षा दिया, सब किया, मैं देख रहा हूं, मैं देख पा रहा हूं कि एक ऐसा विचारक जिसकी मृत्यु, एक ऐसा विचारक जिसकी मृत्यु 1831 में हो गई थी, वो आज भी विचारों में ज़िंदा है, वह आज भी विचारों में ज़िंदा है। ये बात कार्ल मार्क्स को बड़ी अच्छी लगी, ये बात कार्ल मार्क्स को बड़ी अच्छी लगी और कार्ल मार्क्स वहीं से क्या हो गया, हीगल से प्रभावित हो गया। कार्ल मार्क्स वहीं से हीगल से प्रभावित हो गया। और यहाँ पर कार्ल मार्क्स ने एक चीज देखी, बहुत इंपॉर्टेंट है, अब समझिएगा। यहीं पर कार्ल मार्क्स ने एक चीज देखी कि हीगल को ज़िंदा रखा है इस बर्लिन ने, बर्लिन में कहां पर, बर्लिन विश्वविद्यालय में कार्ल मार्क्स का दर्शन पढ़ाया भी जाता था और इसी बर्लिन विश्वविद्यालय में एक संगोष्ठी हाल या आप कहें इसको सभागार, जिसमें हीगल के दर्शन की जिसमें हीगल के दर्शन की चर्चा परिचर्चा होती थी। यानी दर्शन भी पढ़िए, दर्शन भी पढ़िए और प्रत्येक सप्ताह आकर हीगल के दर्शन पर हीगल के लिए जो बना था <coughs> सभागार या संगोष्ठी जैसे कॉन्फ्रेंस हॉल होता है, इस पर क्या करिए, इस पर चर्चा परिचर्चा करिए। इस सभागार का नाम था यंग हेगलियान्स। ये किसके नाम पर था? हीगल के नाम पर था। यहाँ इन्हीं के विचारों का दर्शन चलता था, इन्हीं के विचारों पर चर्चा परिचर्चा होती थी। कार्ल मार्क्स यहाँ से बड़ा प्रभावित हुआ, हीगल से इतना प्रभावित हुआ धीरे धीरे कार्ल मार्क्स कि हीगल को जीवित करने लगा, हीगल के अनुसरण करने लगा और इसी यंग हेगलियान्स का आगे चलकर सदस्य बन गया। कार्ल मार्क्स इस यंग हेगलियान्स का सदस्य बना और धीरे धीरे देखता है कि यंग हेगलियान्स में पत्रिकाएं, संपादन कार्य भी होता है। यंग हेगलियान्स में संपादन कार्य भी होता है, पत्रिका भी निकलती है। एक पत्रिका निकलती थी रेहनीश टाइम पत्रिका। इस यंग हेगलियान से एक पत्रिका निकलती थी रेहनीश टाइम पत्रिका। अब सोच लीजिए, रेहनीश टाइम पत्रिका पहले सदस्य बना, फिर धीरे धीरे इस पत्रिका में संपादन का कार्य करने लगा। कहा गया संपादन का कार्य कर रहा था तो नॉर्मल कर था, लेकिन विचार इतने उत्तेजित थे, जब ये कार्य करने लगा ना तो ये क्या कर रहा था, ये राज्य का विरोध कर रहा था, राज्य का विरोध कर रहा था, पूंजीवाद का विरोध कर रहा था, क्योंकि उस समय की परिस्थितियां ऐसी थी, राजा शोषण कर रहा है, पूंजीवादी इसको दिख रहे हैं कि मध्यम वर्ग या सर्वहारा जिसे ये कहता है वो परेशान है, उन्हें उनकी कीमत नहीं मिल पा रही है। जो अतिरिक्त फायदा होता है, जो अतिरिक्त फायदा होता है वो कार्ल मार्क्स देख रहा है कि पूंजीपति ले जा रहे हैं, बड़े-बड़े वो पूंजीपति बनते जा रहे हैं, उद्योग धंधे लगा रहे हैं सब। अब कार्ल मार्क्स परेशान है। जैसे ही संपादक बना, अब ये चाहने लगा कि मैं कैसे इसका विरोध करूं। संपादन कार्य करते करते रहनीश टाइम पत्रिका का ये मुख्य संपादक बन गया। जैसे ही मुख्य संपादक बना, अब ये इतना उत्तेजित हो गया कि ये त्वरित साम्यवाद लाना चाहा। इसने कहा सबसे पहले क्या हो, तुरंत साम्यवाद आए, तुरंत साम्यवाद आए और तुरंत राज्य खत्म हो जाए, पूंजीपतियों का विनाश हो जाए। और क्या हो, हीगल के दर्शन को जीते जीते अब ये विरोध करना शुरू कर दिया। हीगल के दर्शन को जीते जीते राज्य का, पूंजीपतियों का विरोध करने लगा।
ज़ाहिर सी बात है लोग इसका विरोध करेंगे। पूरी प्रसा का विरोध हो रहा है। अब ये अपने पूरे पिछले दिन को याद कर रहा है और क्या करता है? प्रसा साम्राज्य का, प्रसा राज्य का विरोध करता है। और हुआ क्या? जैसे ही इसने प्रसा राज्य का विरोध किया, इन्हें यंग हेगलियांस के संपादन कार्य से निकाल दिया गया। इन्हें यंग हेगलियांस के संपादन कार्य से निकाल दिया गया। लेकिन कहाँ रुकने वाले हैं कार्ल मार्क्स? अगर आप निकाल भी देंगे तो कार्ल मार्क्स तो जीवित हैं। और यही नहीं, इन्होंने यंग हेगलियांस के सदस्य भी बने थे। पोइट्स क्लब था, टैवर्न क्लब था, इसके भी सदस्य बन गए। टैवर्न क्लब, पोइट्स क्लब था, इसके भी सदस्य बन गए। और यहाँ भी क्या करने लगे? अब कार्ल मार्क्स स्वतंत्र विचारधारा दिए। कौन सी? उनकी खुद की विचारधारा नहीं। भाई अब मुझे इससे निकाल दिया गया, मैं क्या करूँ? अब मैं विवादित विचारक बन गया हूँ। अब कार्ल मार्क्स कार्ल मार्क्स की ओर चला है। क्या कर रहा है? स्वतंत्र विचारधारा दे रहा है। जो किसकी विचारधारा है? कार्ल मार्क्स की विचारधारा है, लोगों को लगता है। और लोग कहते हैं ये मार्क्सवादी विचारक है। अब लोगों ने कहा ये मार्क्सवादी विचारक है। कैसी विचारधारा? कार्ल मार्क्स की विचारधारा, मार्क्सवादी विचारधारा, जो किसके विरुद्ध है? जो राज्य के समाप्ति पर विचार देता है, साम्यवाद पर विचार देता है, वर्ग संघर्ष को ज़िंदा करता है, कहता है समाज कैसा हो? वर्ग विहीन समाज हो। वर्ग संघर्ष पर चिल्लाता और कहता है सर्वहारा की तानाशाही होनी चाहिए। फिर कहता है विश्व के सर्वहारा वर्ग, विश्व यानी मध्यम वर्ग का कोई देश नहीं होता, कोई राज्य नहीं होता, कोई समाज नहीं होता। ये कैसा वर्ग होता है? ये वो वर्ग होता है जिसका हमेशा शोषण होता है। तो पूरे विश्व में, चाहे वो आप अमेरिका देखिए, चाहे भारत देखिए, चाहे प्रशा देखिए, चाहे ट्रियर देखिए, कार्ल मार्क्स कहता है कहता है पूरे विश्व में इनकी स्थिति एक जैसी है, इसलिए हे विश्व के सर्वहारा वर्ग के लोगों, उठो, जागो, जाग जाओ, तुम्हारे पास खोने को कुछ नहीं है। है क्या? केवल बेड़ियाँ जो तुम पे गुलामी की बेड़ियाँ लगी हुई है। पाने को पूरा समाज, पूरा साम्राज्य, पूरा आसमान, पूरा विश्व पड़ा है। इसलिए अब तुम खो तो नहीं सकते हो, इसलिए तुम क्या करो, पाने के लिए खड़े हो जाओ, हिंसा करो, क्रांति करो, और ऐसी क्रांति में अगर हिंसा भी आए तो उसको भी स्वीकार करो। क्यों? क्योंकि तुम्हें कुछ करके अपने को करना है, स्थापित करना है। आप समझ में आया? अपने को स्थापित करना है। ऐसा मार्क्सवादी विचारधारा किसके विरोध में था?
ऐसा मार्क्सवादी विचारधारा किसके लिए लाया गया था, क्यों लाया गया था? कहा गया ऐसा मार्क्सवादी विचारधारा उदारवाद का प्रतिवादी स्वरूप था। ऐसा मार्क्सवादी विचारधारा उदारवाद का प्रतिवादी स्वरूप था। अब आप कहेंगे उदारवाद क्या? कौन उदारवाद जिसका मार्क्सवाद विरोध कर रहा है, जिसको कार्ल मार्क्स अपनी विचारों में बिल्कुल उसका विरोध कर दे रहा है। कहा गया उदारवाद राज्य होता है। उदार कौन होता है? राज्य होता है। कहे कैसे? कहे राज्य क्या करता है? भैया राज्य का कार्य है कि मैं राज्य हूं तो मैं अपने सभी लोगों को सुरक्षा दूंगा, शांति दूंगा, समानता दूंगा, न्याय दूंगा, कानून दूंगा, सबको एक समान दूंगा। राज्य कहता है क्यों? क्योंकि राज्य उदारवादी है। इसलिए उदारवादी होने के कारण, सभी वर्गों को एक समान अधिकार देने के कारण कार्ल मार्क्स कहता है कि वर्ग सिद्धांत का, वर्ग सिद्धांत का, वर्ग संघर्ष का एकमात्र पोषक राज्य है। पूछा गया कैसे भैया, राज्य का तो ये कार्य है। कह राज्य ऐसा जब करता है तो राज्य इसमें किसी विशेष वर्ग को ये चीजें अधिकार के रूप में दे देता है। कहता है ये कार्य राज्य का था ना, तो राज्य को करना चाहिए। राज्य ये कार्य किसी विशेष वर्ग को सौंप देता है। मुझे वही विशेष वर्ग से, मुझे वही विशेष वर्ग से नफरत है जो क्या करता है, जो शोषण करता है। इसलिए कहता है राज्य पूंजीवादियों का पोषक है, पूंजीपतियों का पोषक है। राज्य क्या है? पूंजीपतियों का पोषक है। कौन कहता है? कार्ल मार्क्स कहता है। समझ में आ गया क्या? तो क्या कहता है? पूंजीपति का पोषक हो गया राज्य। राज्य क्या करता है? पूंजीपति, उनके संपत्ति, इन सबको सुरक्षा देता है, सारा अधिकार उन्हें दे देता है। बाकी वर्ग शोषित वर्ग है जिसका शोषण हो रहा है, बाकी शोषण हो रहा है, इसलिए वो मध्यम मध्यम वर्ग सर्वहारा वर्ग है जो सब हार गया है। अब उसके पास कुछ भी पाने के लिए नहीं, उसके पास कुछ भी नहीं है जो पा सके, लेकिन पा सकता है सारा विश्व खोकर अपनी गुलामी को। इसलिए कहता है कि क्या करो, तुम वर्ग संघर्ष करो, तुम राज्य को खत्म कर दो, समतामूलक समाज आएगा, वर्ग विहीन समाज आएगा, राज्य समाप्त हो जाएगा, समाज आएगा वर्ग विहीन। फिर से कहाँ चलेंगे? कार्ल मार्क्स कहता हम फिर से चलेंगे आदिम अवस्था में।
जहाँ सब एक समान होंगे, प्रकृति होगी, प्रकृति देगी, यानी समाज कैसा, प्रकृति, प्रकृति सबको देगी, सब एक समान तरीके से रहेंगे, कोई पूंजीपति वर्ग नहीं होगा, कोई सर्वहारा वर्ग नहीं होगा, समतामूलक समाज होगा। तो ये तो है कार्ल मार्क्स। आपको लगता होगा ना कि कार्ल मार्क्स की इतनी चीजें अभी कुछ नहीं, अभी तो आपको कार्ल मार्क्स का अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत जो आयोग पूछता है वो पढ़ना है। इसके अलावा अभी आपको कार्ल मार्क्स का साम्यवाद पढ़ना है। इसके अतिरिक्त जो इन्होंने अधिसंरचना, संपत्ति और उस पर हक को लेकर केंद्र बनाए हैं वो देखना है। जब इन्होंने हीगल के द्वंद्वात्मक विचारधारा को टक्कर दिया, उसकी आलोचना किया और अपनी विचारधारा रखी, तब आपको देखना है। यानी आप ये याद रखिएगा, ये समझिएगा, कार्ल मार्क्स या जय कार्ल मार्क्स या कोई विचारक एक दिन में खत्म होने वाले विचारक नहीं है। इन्हें जीवित है अपने में, अपनी विचारधारा में, इनकी परिस्थिति, इनकी समाज में जाकर खड़ा होना होता है, तब दार्शनिक या विचारक समझ में आते हैं। और आपको भी पता है, चाहे आप, आपको भी पता है, चाहे आप TGT दे, PGT दे, नेट दे, जेआरएफ दे, कहीं भी आप जाए, एक शब्द है ना, जहां जाइएगा हमें पाइएगा, ये केवल और केवल चिंतक के लिए फिट है। और सोचिए पढ़ना क्या है, आप कहते हैं हमें चिंतक पढ़ना है, तो भैया हम पढ़ रहे हैं चिंतक, और फिर कहते हैं मैम सिद्धांत समझ में नहीं आता, अर्थात राजनीतिक चिंतक पढ़िए तो सिद्धांत समझ में नहीं आता, अर्थात राजनीतिक सिद्धांत समझ में नहीं आते, प्रिंसिपल समझ में नहीं आते, थिंकर को कैसे पकड़े। तो वही समझिएगा, जो थिंकर है उसने जो अपने प्रिंसिपल से दिए वही तो सिद्धांत है। अब कार्ल मार्क्स का सिद्धांत लिखिए, अब आपको याद आ जाएगा कि मैम ने बताया था कि वो बॉन में क्या किए, बर्लिन कैसे गए, उनके साथ बाल्यावस्था में कौन-कौन सी घटना घटी, युवा अवस्था में कैसे। कार्ल मार्क्स एक प्रौढ़ कार्ल मार्क्स कहलाते हैं, एक यंग कार्ल मार्क्स कहलाते हैं। तो यंग अगर उत्तेजित है तो प्रौढ़ उदारवाद है, कौन कैसा है, यानी जितने इसमें डाउट है वो तो हमें जानना होगा। तो इस प्रकार जब भी पढ़ेंगे याद रखिएगा, ऐसा कोई टॉपिक नहीं होता जहां से क्वेश्चन ना बने। मैंने कहा था जब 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 एग्जाम के पैटर्न नजदीक, एग्जाम नजदीक आए, एग्जाम के पैटर्न को पहले समझिए कि क्या किया जाए, कैसी सटीक रणनीति बनाई जाए, कैसी सटीक रणनीति बनाई जाए कि हम अपने इच्छित लक्ष्य को प्राप्त कर सकें।
तो क्या करना है? एक नए सिरे से अपडेशन के साथ तैयार हो जाना है, एक नई एनर्जी के साथ। एक नई एनर्जी के साथ मिलेंगे नेक्स्ट किसी लेक्चर में, जो ऐसे ही महत्वपूर्ण किसी टॉपिक से होगा, जो वास्तव में आपके TGT PGT दोनों के सिलेबस को कवर करता होगा। बहुत अच्छे से रणनीति बनाइएगा, कम समय में ज़्यादा पढ़ना है और लक्ष्य पा लेना है। देखिएगा क्या वास्तव में मैंने जो कहा है वो करके आपको लक्ष्य मिलता है। मेरी कोशिश यही है, आपको बस केवल और केवल क्या करना है, सहयोग देना है, पढ़ना है, बाकी सारा कार्य हमारा है। ये जो ढेर सारे बुक है, ढेर सारे जंजाल है, उसको खत्म करना हमारा काम है। ये जो आपकी लंबी दूरी है, इसको छोटा करना हमारा कार्य है। तो वो तीन से चार महीने में हम कर ले जाएँगे। बस आप एनर्जी के साथ पढ़िएगा। Thank you so much, thank you all.